Hi guys, welcome back to my channel. This is Nishi और आज हम बनाएंगे बहुत ही सुंदर सा कोरियन पर्ल का necklace एंड बहुत ही सुंदर इसके साथ इयरिंग एंड इसको कॉम्प्लीमेंट करता हुआ रिंग bracelet भी बनाएंगे हम, फिंगर रिंग bracelet. एंड ये बहुत ही प्यारा है, लेकिन जल्दी से आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हम हम बनाएंगे सबसे पहले necklace. necklace बनाने के लिए हमें चाहिए वाइट पर्ल, आई पिन। तो सबसे पहले हम पांच पर्ल को इंसर्ट करेंगे आई पिन में एंड then उसको हम प्लायर्स की हेल्प से कर देंगे लॉक। तो हमारा जो है एक पेंडेंट टाइप तैयार हो जाएगा जो हमें necklace में लगाना है फ्रंट के लिए। तो ये हमारा जो है एक पेंडेंट तैयार हो चुका है, आई पिन पेंडेंट बोल सकते हैं हम इसे। अब हमें चाहिए चेन। तो ये चेन मैंने अमेज़ोन से मंगाई हुई है। तो इस चेन को हम लेंगे, जितना आप necklace को लॉन्ग रखना चाहते हैं अपनी नेक के अकॉर्डिंग, तो हम इसके एक एंड पे जंप रिंग की हेल्प से इस आई पिन को अटैच कर देंगे। जो आई पिन का पेंडेंट हमने बनाया है उसे हम इस चेन के एक एंड पे इसे अटैच कर देंगे एंड then उसके बाद कर देंगे हम इसे लॉक। तो हमारा चेन का जो एक एंड है वो तैयार हो जाएगा। Then दूसरे एंड के लिए हमें चाहिए होगा लॉक। जो लॉक आप कोई सा भी ऑर्डिनरी लॉक ले सकते हैं। एंड अब हम लेंगे एक और चेन। तो जो दूसरी चेन जो आप लें वो इस वाली चेन से थोड़ी सी लॉन्ग होनी चाहिए, क्योंकि अब हमें यहाँ पे जो है इन दोनों को अटैच करना है। तो अटैच करने के लिए हम एक और जंप रिंग लेंगे एंड I pin के दूसरे साइड पर जंप रिंग लेके हम चेन में इसे अटैच करेंगे। चेन का एक जो एंड है वो सामने की तरफ लटका हुआ होना चाहिए, जिसमें कि हमें पर्ल इंसर्ट करना होगा बाद में। तो अभी ये हमारा जो है फ्रंट जो है लगभग आधा तैयार हो चुका है। तो ये जंप रिंग आप हैं ध्यान रखिएगा कि अच्छे से आप इसे लॉक करें एंड लॉक करने के बाद ये हमारा हो गया है तैयार। तो फ्रंट हो चुका है तैयार। अब हम इसके एंड पे लगाएंगे लॉक। तो हम मैं यहाँ पे bracelet में लगाने के लिए जो अदर चेन्स होती हैं उनका यूज़ कर रही हूँ। मेरे पास काफ़ी सारी एक्स्ट्रा पड़ी हुई थी तो मैंने उन्हीं का यूज़ किया है, अलग से इन्हें परचेज़ नहीं किया है। अगर आपके पास भी पुराने bracelet या अदर पड़ी हुई हों आपके पास रखी हों तो आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो necklace है उनके लॉक हो चुके हैं तैयार। एक साइड पे हम लगाएंगे लॉक एंड दूसरी साइड पे हम लगाएंगे जंप रिंग, जिससे कि हमारा ये इजीली अच्छे से क्लोज हो, हो सके। तो प्लायर्स की हेल्प से हम इसे क्लोज़ कर लेंगे। तो हमारा ये necklace तो तैयार हो चुका है। अब हमें इसके फ्रंट में अटैच करना है एक पर्ल। तो यहाँ पे पर्ल अटैच करने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा साइज़ का पर्ल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एट एम एम का पर्ल ले रही हूँ, आप टेन या ट्वेल्व भी ले सकते हैं, जितना बड़ा आपको रखना हो। अब मैं लूँगी एक head pen head pin sorry.
हेड पिन की हेल्प से मैं इसे क्लोज़ करूँगी। एंड मैं यहाँ पे जंप रिंग का यूज़ नहीं कर रही हूँ, डायरेक्ट ही मैं चेन में इसे इंसर्ट करके एंड हेड पिन को क्लोज़ करूँगी। तो पहले मैंने नाप ले लिया है, then उसके बाद हम इसे कटर की हेल्प से कट कर देंगे एक्स्ट्रा हेड पिन को। एंड उसके बाद मैं हेड पिन को हम लॉक कर देंगे चेन में, जिससे कि इसका जो लुक है अच्छा आएगा, क्योंकि जंप रिंग जब आप लगाएंगे तो बहुत ही बीच में खाली स्पेस हो जाएगा। तो हमारा जो necklace है वो अब हो चुका है तैयार। अब हमें तैयारी करनी है earrings की। तो earrings के लिए हमें चेन चाहिए होंगी। अगेन हम सेम चेन लेंगे एंड उसके बाद हम आई पिन लेंगे। अब हमें एक इयरिंग के लिए थ्री आई पिन्स चाहिए, यानी कि हम ये कह सकते हैं थ्री आई पिन्स का सेट चाहिए हमें पूरा, सिक्स आई पिन्स चाहिए होंगी एंड पर्ल एंड प्लायर्स, बस इतना ही ज़रूरत पड़ेगी हमें। एंड उसके बाद में हम यहाँ पे फोर फोर पर्ल्स को यूज़ करेंगे। पहले मैंने फाइव पर्ल इंसर्ट किए थे, लेकिन उसके बाद उनका लॉक नहीं लग रहा था, तो फिर मैंने एक एक पर्ल जो है वो निकाल दिया। एंड then उनके बाद फोर फोर पर्ल का ही मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, यानी कि हर एक आई पिन में आप फोर पर्ल का यूज़ करेंगे। Then उसके बाद इस टाइप के पेंडेंट आप बनाते जाएंगे एंड आपके पास टोटल सिक्स पेंडेंट इस टाइप के तैयार होने चाहिए, क्योंकि हमें हर इयरिंग में थ्री पेंडेंट का हम यूज़ करेंगे और हर एक को अच्छे से क्लोज़ कर देंगे, जिससे कि बाद में चेन में से ये निकल ना जाए। तो क्लोज़ करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लगे फिर भी क्लोज़ प्रॉपरली नहीं हुआ है तो आप ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमारे जो है इस आई पिन पेंडेंट जो है वो तैयार हो चुके हैं। अब हम लेंगे चेन को। चेन के हमें यहाँ पर तीन साइज़ लेने हैं। तो सबसे पहला साइज़ जो मैं फाइव ले रही हूँ, फाइव सेंटीमीटर, सेकंड में six centimetre and seven third one is seven centimetre. तो इनसे चाहे थोड़े थोड़े बड़े हो जाएं लेकिन कम नहीं होना चाहिए। तो ये इस टाइप की हमें जो है चेन्स को लेना है। एंड उसके बाद आप ध्यान रखिए कि सारी ही चेन जो है वो प्रॉपर नाप से आए, वरना एक इयरिंग छोटा हो जाएगा और एक इयरिंग बड़ा हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, जंप रिंग में ये तीनों ही चेन को डालना है। तो सबसे पहले हम जंप रिंग में तीनों चेन को अटैच कर लेंगे एंड तीनों को डालने के बाद में अभी हम पहले जंप रिंग को क्लोज नहीं करेंगे। तो मैं यहाँ पे प्लायर्स की हेल्प से जंप रिंग को पकड़ रही हूँ, क्योंकि कभी-कभी इतने छोटे होल वाली चेन को जंप रिंग में डालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे मैं जंप रिंग में हमारी तीनों ही चेन अटैच हो चुकी हैं। तो मैं यहाँ पे जो है जंप रिंग को अभी क्लोज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ऊपर मुझे आ, बेस देना होगा earrings के लिए। तो यहाँ पे मैं पर्ल का यूज़ करूँगी। तो बार बार पे अगर मैं जंप रिंग का यूज़ करूँगी तो इयरिंग की जो शेप है वो अच्छी नहीं आएगी। तो अभी इसको हम इतना ही छोड़ देंगे। तो सबसे पहले हम इयरिंग का ऊपर का टॉप बेस बनाएंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे पर्ल ले रही हूँ एंड पर्ल के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे head pin and head pin को हम फिर कट कर लेंगे एंड कट करने के बाद हम इसे कर देंगे लॉक।
एंड लॉक करने के बाद हमें एक्स्ट्रा जंप रिंग को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक ही जंप रिंग से हमारा काम हो जाएगा। तो जंप रिंग को अब हम लगा के पर्ल में then हम कर देंगे क्लोज़। क्लोज़ करने के बाद में अच्छे से हम इसे क्लोज़ करते ही अब हमें लगाना है ग्लू। तो ग्लू हम सबसे लास्ट में ही लगाएंगे क्योंकि वरना फिर ये बहुत सारी जगह पे अटैच होता जाएगा। तो यहाँ पे हम मैं यहाँ पे जंप रिंग एक एक जंप रिंग लेके हर एक चेन का जो एंड पोर्शन है उस पर मैं है आई पिन का जो हमने पेंडेंट बनाया हुआ है वो अटैच करती जाऊंगी। तो इसी टाइप से हमें तीनों ही चेन के लास्ट में हमें यूज़ करना है इन पेंडेंट को एंड इससे हमारा earrings जो है वो तैयार हो जाएगा। तो फटाफट से जल्दी जल्दी हम तीनों में अटैच करेंगे। तो हमारा ये इस टाइप से इयरिंग का एक बेस तैयार हो चुका है। एंड उसके अलावा दूसरे में भी हमें सेम ही प्रोसेस अप्लाई करना है, सेकंड में एंड थर्ड में। तो हमारा जो ये पोर्शन है वो तैयार हो जाएगा। हमारे जो इयरिंग है वो एक तैयार हो चुका है। तो उसमें हमारी तीनों चेन अटैच हो चुकी हैं। अब बाकी है केवल इस पर्ल को इयरिंग स्टड पर चिपकाना। तो उसके लिए मैं इस ग्लू का यूज़ कर रही हूँ, B seven thousand glue, ये सबसे इफेक्टिव ग्लू रहता है। तो यहाँ पे मैं इयरिंग स्टड में पर्ल को चिपका देती हूँ एंड इसके बाद हम इसे थोड़ी देर ड्राई करने के लिए रख देंगे। ऐसे ही एक और पेयर बनाएंगे इयरिंग का। तो आप देख सकते हैं कितने सुंदर इयरिंग तैयार हुए हैं। सेम प्रोसेस हमें सेकंड इयरिंग के लिए यूज़ करना होगा। तो हमारे इयरिंग जो है वो तैयार हो चुके हैं। अब हम बनाएंगे फिंगर bracelet यानी कि फिंगर रिंग bracelet. तो उसके लिए हमें अगेन पर्ल चाहिए होंगी, कुछ आई पिंस चाहिए होंगी। तो इस टाइप के हमें जो है इस बारी हम फाइव पर्ल का यूज़ करेंगे एंड फाइव सिक्स या आप सेवन भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे इस ईयर पिन्स में आई पिन में जो है फोर earrings डालने के बाद मैं यहाँ पे चेन डाल रही हूँ। तो चेन को लगाने के बाद में हम बाकी जितने पर्ल और आ जाएंगे वो हम इंसर्ट कर लेंगे। तो I think यहाँ थ्री पर्ल और आ जाएंगे, तो मेरा सेवन पर्ल का सेट बन गया है आई पिन पेंडेंट में। तो उसके बाद में हम इसे कर देंगे लॉक एंड लॉक करने के बाद में हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस अप्लाई करेंगे। तो हमारा जो है बेस तैयार हो चुका है bracelet में।
तो उसके बाद अब हमें फिंगर में चेन देने के लिए हमें दो चेन और चाहिए होंगी जो हम इस bracelet में अटैच करेंगे। तो अब हम यूज़ करेंगे जंप रिंग। जंप रिंग की हेल्प से अब हम एक और इसी टाइप का आई पिन पेंडेंट जो है वो इसमें अटैच करेंगे। और नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आपको जो चेन यूज़ करेंगे आप, जो आपकी फिंगर्स के चारों तरफ जाएगी, उसे आप अपनी फिंगर्स के नाप के अकॉर्डिंग लें, क्योंकि आपकी फिंगर्स मोटी पतली हो सकती है, उसी अकॉर्डिंग आपको ये लेनी है। तो मैं यहाँ पे जो फिंगर्स को अपनी फिंग, रिंग फिंगर के अकॉर्डिंग लेने के बाद में इसके दोनों एंड को मैं जंप रिंग से इस आई आई पिन पेंडेंट से जोड़ दूंगी। तो इस टाइप से हमारा ये जो फ्रंट का प्रोसेस है ये पूरा तैयार हो जाएगा। जो आपके हाथ पे ऊपर की साइड आएगा वो हमारा प्रोसेस तैयार है कि हमारी जो रिंग है वो भी बन चुकी है एंड फ्रंट पे सामने ये इस टाइप से आएगा। अब बचा हमारा bracelet के दोनों साइड चेन लगाना है, जिसे हम अपनी कलाई के चारों तरफ इसे बंद कर सकें। तो इसके लिए हम भी हम जो है बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा चेन नहीं लेंगे, मैं अपनी कलाई के अकॉर्डिंग ही ले रही हूँ। एक साइड पे हम इसमें लगा देंगे लॉक एंड उसे अटैच कर देंगे उस आई पिन पेंडेंट से। एंड सेकंड वाले के कॉर्नर पे मैं यहाँ पे जो है एक पर्ल जोड़ दूंगी, जिससे कि जब वो पर्ल लटकेगा तो वो बहुत अच्छा लगेगा। तो उसके लिए मैं जो है हेड पिन का ही यूज़ करूँगी गाइस। तो जैसे ही ये तैयार हो जाएगा आप देखेंगे कि कितना प्यारा लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने जंप रिंग की हेल्प से दोनों साइड की जो चेन है उन्हें अटैच कर रही हूँ एंड उसके बाद ही हमारा बनके हो जाएगा तैयार। तो गाइस अगर आपको ये सारा प्रोसेस अच्छा लगा हो, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। एंड अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा गाइस। एंड अगर जो भी आपकी कुछ क्यूरीज हो या कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हैं, कोई नया Diy देखना चाहेंगे या न्यू शॉपिंग हॉल, तो मुझे सजेस्ट ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें गाइस। और इन सभी के प्रोडक्ट्स लिंक्स के लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। एंड ये सभी मैंने काफ़ी सर्च करने के बाद बहुत ही सही रेट पे ही मंगाए हैं, तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। एंड तब तक के लिए बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा एंड मेरी वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ गाइस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Bye bye, take care.